नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डौक्टर मीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे की सिलनिटैब टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, सिलने टैब टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और सिलने टैबलेट की वज़े से क्या side effects हो सकते हैं और यह भी discuss करेंगे कि सिलने टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए सिलने टैब एक brand name है सिलने टैबलेट के अंदर sort composition सिलनी डिपाइन होता है यानि जिन व्यक्तियों का blood pressure अधिक रहता है उन व्यक्तियों में blood pressure को कम करने के लिए सिलने टैबलेट का उपयोग किया जाता है और दिल का दौरा पढ़ने का और लक्वा लगने के जोखिम को कम करती है क्योंकि लंबे समय तक ब्लड प्रेशर अधिक रहने की वज़ा से किड्मी फेलियर, हार्ट फेलियर, दिल का दौरा पढ़ने का और लगवा लगने का जोखिम अधिक हो जाता है। इसके अलावा लंबे समय तक ब्लड प्रेशर अधिक रहने की वज़ा से आखों की ब्लड वेसल भी दैमेज हो सकती है और आखों की देखने की दृष्टी कम हो सकती है एक नॉर्मल व्यक्ति का ब्लड प्रेशर 120-80 होता है अगर किसी व्यक्ति का ब्लड प्रेशर उपर वाल में सिलने टैब टैबलेट की वज़ा से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में सिलने टैबलेट की वज़ा से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं जैसे चक्कर आना चेहरे का लाल होना सिरदर्ध होना ब्लड प्रेशर ज्यादा कम होना में दर्ध होना, हाथों व पैरों में सूजन होना, दिल की धरकन का तेज होना, घबराहट होना, बार-बार पेशाब आना, शरीर में थकान व कमजोरी होना, उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना, पेट में दर्ध होना, दस्त होना और तवचा पर रैशेस व खुजली होना को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है आमतोर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को dr. clinic P eenegnesy से लेकर सजब्स दस up को दिन में एक ही बार लेने की सलाह देते हैं और बीमारी की गंभीरता ज्यादा होने पर डॉक्टर डोज को बढ़ा कर सिलनिटैब 20 mg टैबलेट को भी दिन में एक बार लेने की सला दे सकते हैं। सिलनिटैब टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको सिलनिटैब टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिसकस करेंगे कि सिलनिटैब टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। सिलनिटैब टैबलेट को डॉक्टर की सलाह के बिना अपनी मर्जी से लेना बंद नहीं करना चाहिए। और अगर आपके शरीर का वजन ज्यादा है, तो शरीर के वजन को कम करना चाहिए. इसके अलावा ब्लड प्रेशर को अच्छी तरह से नियंत्रण में लाने के लिए आपको रेगुलर एक्सरसाइस करनी चाहिए. प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए सिलनेटैब टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित वर रेक्मेंडेड नहीं है. सिलनेटैब टैबलेट मा के गर्ब में पल रहे बच्चे को लुकसान पहुँचा सकती है. और स्तनपान करा रही महिलाओं में सि जलनिटैप टैबलेट को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आपका सिलनिटैप टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।